खबरों में बने रहनी के लिए बेल आइकॉन दबाएगे और ABP News को सब्सक्राइब कीज़ेगे तो 23 माई को आएंगे चुनाव के नतीजे लेकिन उससे पहले यहाँ यह जो हमारा डेटा सेंटर है मैं आपको जल्दी से ज़रा लेकर चलती हूँ रिवाइन करके 2014 में 2014 लोकसभा की तस्वीर क्या ऊपरी थी? गुल 543 लोकसभा की सीटे ये देखे पूरी तस्वीर आपको दिखाने जा रहे है, 543 लोकसभा की सीटों में अंडिये के खाते में गई थी, 336 सीटे, UPA को महस 60 सीटे मिली थी और अन्ने के खाते में 147 सीटे गई थी अब जल्दी से आ जाईए 2019 पे 2019 जहां आज चौते चरण का चुनाब हो रहा है लेकिन पहला चरण 91 सीट एंडिये के पास 54 थी यूपी आज अन्ने के खाते में 39 थी अब बात करते हैं सेकंड फेस की जो दूसरे चरण में मतदान सीटे थी उसके आंकड़े की बात करें तो 117 सीटे थी एंडिये 66 यूपी ए 22 और अन्ने 29 और अब आज चौता चरण कुल 71 सीटे जिस पर आज वोट डाले जा रहे हैं और बीजेपी के लिए ये बेहत एहम हो जाता है क्योंके एंडिये जिसे 56 सीटे मिली थी इन इक 70 में स अकेले बीजेपी को अपने दम पर 45 सीटे मिली थी अब ज़रा जोड लीजे ये पूरा आंकड़ा कहां जाकर बैठ रहा है फेज 1 फेज 2 फेज 3 फेज 4 मिला दिया जाए तो पहले और दूसरे फेज को मिला कर 12 राज्यों के अंदर चुनाव खत्म हो गए थे फिर तीसरे इसके बाद देश के 21 राज्यों में चुनाव खत्म हो गए और चौथे फेज के बाद तो 22 राज्यों में देश के चुनाव खत्म और बड़ी तस्वीर जो भर रही है वो ये कि कुल 79 फीसदी सीटे जिस पर चुनाव खत्म हो जाएंगे इस चौथे फेज पर मतदान के सा साथ